बारती स्कौर्ड की वर्ल्ड कप 2022 के लिए एनॉस्मेंट हो चुकी है लेकिन स्कौर्ड के अंदर तीन ऐसे बड़े पहलू हैं जो बीसी सी आये ने कहीं ना कहीं कर दी है गलती और उन तीन पहलू के सेलेक्शन के बाद शायद इसकी कीमत चुकानी पड़ सकती है वर्ल्ड क उसकप 2022 भारत के लिए बड़ी चुनौती और उमीदे लेके आ रहा है क्योंकि 2007 के बाद भारत ने कभी भी नहीं जीता है टी-20 वर्ल्ड कप जहां 2007 के इनॉग्रनल एडिशन में माद दी थी सभी टीमों को साउट अफरीका के उस मैदान पर लेकिन उसके बाद भला वो 2012 ह 2016 का सेमी फाइनल हो यह 2021 हो जहां भारत लीक स्टेज से ही बाहर होके वापस आ गया था उसके बाद जहां 2022 में भारत ने इश्यक अपको हार लिया है तो 2022 काफी उमीदे लेके आ रहा है और काफी ज्यादा इस्जत पर बनी हुई है बात यह भारतिय क्रिके टीम की क्योंकि जब लगब लगब 9 साल होने वाले हैं कि भारतिय क्रिके टीम में कोई दी ICC ट्रोफी को अपने नाम नहीं किया है इसे बीच में जहां BCCI ने स्कौर्ट का अनौसमेंट कर दिया है तो स्कौर्ट में तीन ऐसे पहलू है जो कही ना कहीं BCCI की बड़ी गलती बताये जा रह ज़्यादा जो गेंदबाजी में मदद मिल सकती है वो रवी विश्णोई को मिल सकती है क्योंकि उनकी गेंद हवा के अंदर ज्यादा गती पकड़ती है रवी चंदरन अश्विन से और अगर हाली में देखा जाए जब भी मौके मिले है रवी विश्णोई को खेलने के लिए वहां पर उन्होंने अच्छा परफॉमेंस दिया है रवी अश्विन से जहां अभी तक रवी विश्णोई ने केवल अपने 10 मुकाबलों में 16 विकेट्स लिये हैं जहां पर उनका पर ओवर एकॉनमी रेट लगबग लगबग 6 के आसपास का रहता है यह दिखाता है कि आपको रवी विश्णोई को ज्यादा प्रेफरेंस देनी चाहिए थी रवी अश्विन के उपर उसके बाद दूसरा पहलू यह आता है जहां पर खराब पॉम में चल रहे हैं दिश्व पंथ को टीम में मौका दिया गया है संजू सैमसन की जगा जहां हमने देखा है रिश्व पंथ जिनकी आवरेज मातर 23 की है T20 इंटरनेशनल में और उनके सामने एक संजू सैमसन है जिनकी आवरेज 40 से ज्यादा की है IPL में आज तक 3 बार शतक लगा चुके हैं संजू सैमसन और उनकी हाल की फॉम को बात कर ली जाए उनकी एक पारी I.C. Ireland के सामने अभी 42 गेंदों में 77 रनों की जो दरशाती है कि शायद इस समय रिश्व पंथ से काफी बहतर फॉम में हैं संजू सैमसन जिनने ना तो अपने Australia, South Africa और World Cup इन तीनों स्कौर्ड्स के अंदर मौका नहीं दिया है जो मिलना चाहिए था कही ना की संजू सैमसन को हाला की संजू सैमसन को यहाँ पर New Zealand A के सामने इंडिया एका कप्तान गोशित कर दिया गया है लेकिन शायद संजू सैमसन कही ना कही सामने रिश्यपन से भेतर फॉम में है यह आंकडे भी बताते हैं और शायद फैंस भी इस बात को लेकर सोशल मेडिया पर खुब बातचीत कर रहे है इसके बाद तीसरा पहलू आता है जहां खराब फॉम वाले केल रहुल को एक मरतबा टीम में फिर से मौका दिया गया है और ना ही केल रहुल का कोई बैक अप लिया है भारतिय क्रिकेट टीम ने हम सभी ने देखा IPL के बाद लगबग 6 महीने तक केल रहुल क्रिकेट से दूर रहे और जब उन्होंने वापसी की ना तो उनके हक में जिंबावे का दौरा गया और एशिया कप का जो इंपोर्टन टेस्ट था वो भी केल रहुल के बल्ले से कुछ हमें बहतर करता हुआ नहीं नजर आया जहां हम सभी ने देखा केल रहुल ने हाला कि जाते जाते अफगानस्तान के सामने एक अर्ध छतक की ये पारी जरूर खेल दी लेकिन उसके बाद अगर देखा जाए केल रहुल के बल्ले से पाकिस्तान शेलंका यहां तक की हॉंग कॉंग कॉंग के सामने भी रंज नहीं जो T20 के लिहासे से शायद आप लोग खुद भी आंक लेंगे कि बिलकुल भैतर आंक रे नहीं हैं तो ये वो तीन पहलू है जो शायद कई ना कई भारती क्रिकेट टीम को भारी पढ़ सकते हैं वर्ल्ड कप में जाते हुए जिसकी कीमत चुकानी पढ़ सकती है वर्ल्ड कप की ट्रोफी गवाकर क्या लगता है आपको इन तीनों पहलूं में से कौन सा पहलू सबसे ज्यादा कारगर है दीजी अपने राइ हमें कमेंट सेक्शन में और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजे हमें यूट्यूब पे पॉलो कर लीजिए फेस्बुक पे जानने के लिए क्रिकेट से जुड़ा हर एक लेटेस अब्डेट वो भी सबसे पहले